हेलो एवरिवन तो अंजली की रसोई में आज बन रहा है ब्रेट से इतना टेश्टी और क्रिस्पी नास्ता कि इस से पहले आपने कभी नहीं बनाया होगा तो चलिए बिना समय बरबाद के वे इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं ब्रेट का टेश्टी नास्ता बनाने के लिए हमने चार आलू को पहले से ही मैस्क कर लिया है कि विडियो ज्यादा लॉंग ना हो तो सबजियों में हमने लिया है बारी कटा हुआ प्याज, बारी कटा हुआ धनिया पता और बारी कटा हुआ हरी मेच तो ये सारे चीजों को बारी काट कर डालने से बहुत टेस्टी स्ट्रफिंग बन कर तयार होता है आलू का तो सारे चीजों को डाल ले अब आलू में बाइंडिंग लाने के लिए हम इसमें एक बड़े चमच आर रोट पॉर्डर डालेंगे आप चाहे तो मैदा भी डाल सकते हैं तो श्टरफिंग को चटपटा बनाने के लिए इसमें कुछ पॉर्डर मसाला डालेंगे अब यह सारे चीजों को अच्छे से मिक्स कर लिए आलू में आलू में बाइंडिंग लाने के लिए आप मैदा या आर रोट पॉर्डर जरूर डालें तो हमने सारे चीजों को अच्छे से मिक्स कर लिया है तो आलू का श्टरफिंग बनकर तयार हो गया है तो पहले हम कर लेता हैं है तुद्ध को पहले हम इसी तरीके से ब्राउन वाला पोर्षन हटा लिया है तो अब इसे बेल ना है तो उसे हमें रोटी जैसा बेल लेना है तो बेलन के मदद से ब्रेट को एकदम पतला कर लें इस तरीके से तो आप देख सकते हैं कितना बिल्कुल रोटी जैसा पतला हो जा रहा है तो ब्रेट के इस रेसिपी को बनाने के लिए फ्रेस ब्रेड यूज़ करें तो सारी ब्रेट को हमने इसी तरीके से पतला बेल लिया है तो अब हम क्या करेंगे कि पहले हम टमेटो सोस लगाएंगे एक साइड सिप लगाएंगे मतलब कि आधी ब्रेट में हम टमेटो सोस लगाएंगे और आधी ब्रेट में हम चिली सोस लगाएंगे तो इस तरीके से आधा आधा ब्रेट पे दोनों सोस लगा ले उसके बाद जो हम आलू का इस ट्रफिंग बनाये थे वो थोड़ा सा इस पर रखेंगे और चारो तरब से ब्रेट पर अच्छे से लगा लेंगे तो बिल्कुल इस तरीके से चारो तरफ से अच्छे से लगा ले ब्रेट पर तो आप देख सकते हैं आलू का स्ट्रफिंग हमने चारो तरफ से अच्छे से ब्रेट पर लगा लिया है अब हम इसे रोल करेंगे तो आप देख सकते हैं हम कैसे रोल कर रहे हैं इसी तरीके से आपको सारे ब्रेट को स्ट्रफिंग लगा कर रोल कर लेना है तो एक मैं और करके दिखाती हूं तो ब्रेट पर पहले हम दोनों सोस लगा लेते हैं आधा आधा साइट आधा पर चिली सोस लगा ले आधा पर टेमेटो सोस इस तरीके से चारो तरफ से फैला ले उसके बाद हम आलू का इस्टरफिंग रखेंगे इस पर इसे भी चारो तरफ से अच्छे से फैला ले तो ब्रेट पर चारो तरफ से लगाने के बाद हम इसे भी रोल कर लेंगे तो ये रेसिपी खाने में बहुत टेश्टी लगता है बच्चे बड़े सब को पसंद आएगा तो ब्रेट का दो रोल हमारा बन कर तयार हो गया तो सारी ब्रेट को हमने इसी तरीके से रोल कर लिया है आप देख सकते हैं आलू का श्टफिंग कहीं कहीं दिख रहा है कहीं कहीं टमेटो सोस दिख रहा है इसलिए हम क्या करेंगे एक बाउल में दो बड़े चमच बेसन लेंगे तो हम इसमें डाल रहे हैं आधा चोटा चमच नमक तो नमक स्वाद अनुसा डाले कुछ पॉर्डर मसाला डालेंगे तो आधी चोटी चमच लाल मिर्च पॉर्डर आधी चोटी चमच धनिया पॉर्डर और एक चोथाई चोटी चमच काली मिर्च पॉर्डर डालेंगे इस तो भेसन का घोल जादा पतला भी नहीं होना चाहिए और जादा थीक भी नहीं होना चाहिए, मेडियम रखे इसे तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हमने सारी चीजों को अच्छे से मिक्स करके बेसन का एक घोल तयार कर लिया है तो बेसन का सिफ हम ब्रेट पर कोटिंग करेंगे तो तलने के बाद क्रिस्पी नहीं होगा तो इसलिए हम एक बड़े चमच इसमें आरा रोट पॉडर डालेंगे इससे क्या होगा कि जो ब्रेट की नास्ते बनेंगे वो एकदम क्रिस्पी लगेंगे खाने में तो आप चाहे तो इसके जगह दो बड़े चमच मैदा भी ले सकते हैं अगर आपके पास आरा रोट पॉडर नहीं है तो अब सारे चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो बेसन का घोल जो है वो थोड़ा ठीक लग रहा है इसलिए हम थोड़ा सा लाश्ट में पानी और डालेंगे और इसे थोड़ा सा पतला कर लेते हैं सारे चीजों को हमने अच्छे से घोल लिया है तो पहले हम एक ब्रेट को आपको कोटिंग करके दिखाते हैं कि अच्छे से कोटिंग हो रहा है कि नहीं ब्रेट पर तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा से कोटिंग हो जा रहा है ब्रेट पर तो अब हम चलते हैं ब्रेट को तलने के प्रोसेस पर तो गैस पर हमने पहले ही ऑईल रख दिया था तो ऑईल हमारा मेडियम गरम है बेसन के गोब में एक एक ब्रेट को अच्छे से डिप करके औल में डालेंगे तलने के लिए तो बिलकुल इस तरीके से फॉक के मदस से डालें ओल में तो ये प्रोसेस हमें बहुत जल्दी करना है क्यूंकि ब्रेट एकदम सौफ्ट होता है तो बेसन में जाते ही braid एकदम तूटने तूटने हो जाएगा इसलिए एकदम जल्दी से इसे oil में डाले तो जितना braid roll oil में आया उतना हमने डाली है तो अब medium flame पे इसे अच्छे से तल लेते हैं कि इसका color एकदम golden brown दीखे एकदम जैसा पकोड़े का color होता है तो बिल्कुल उसी तरीके से इसे तर लेते हैं तो ब्रेट का जो कलर है वो दीरे दीरे चेंज हो रहा है तो अब हाई फ्लेम पे इसे तर लेते हैं तो बिल्कुल इसी तरीके से चलाते हुए हाई फ्लेम पे इसे अच्छे से तर लेते हैं और इसका कलर एकदम गोर्डीन निकालेंगे तो हाइट फ्लेम पे हमने अच्छे से तर लिया है आप देख सकते हैं ब्रेड रोल्ल का जो कलर है वो बिल्कुल चेंच हो गया है तो अब हम इसे निकाल लेते हैं तो फ्लेम को एकदम लो कर देंगे और सारे ब्रेड रोल को निकाल लेते हैं किसी बटन में तो बिल्कुल इसी तरीके से सारे ब्रेड रोल को तल कर तयार कर लेते हैं तो सारे ब्रेड रोल को हमने तल लिया है तो आप देख सकते हैं कितना टेश्टी लग रहा है देखने में ही तो अब हम सर्फ कर लेते हैं, तो सर्फ करने के लिए हमने लिया है टमाटो सोस और चिली सोस, उसके बाद इस तरीके से चारो तरफ से रख ले ब्रेड रोल को, तो ब्रेड रोल को हम एक कट करके दिखाते हैं कि इसका अंदर का टेक्शर कैसा है, तो आप देख सकते हैं अगर मेरा रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें बैल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें तो मिलते हैं इसी तरह के रेसिपी के साथ नेक्स्ट विडियो में